Hello friends, welcome to Gyan Seva 24। सो आज हम करने वाले हैं Eduteria 5k का practice set number 95 and 96। तो चलिए हम इसको स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि भारत और बांग्लादेश के मध्य स्थित मैत्री सेतु का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो मैत्री सेतु का जो निर्माण हुआ है फेनी नदी पर किया हुआ है। नेक्स्ट है कि किस समूह के पौधे को आमतौर पर शैवाल कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थैलोफाइटा समूह के जो पौधा होता है उसको शैवाल बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि हमारे भोजन आहार का प्रोटीन घटक मुख्य रूप से किसके लिए उत्तरदायी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वृद्धि और मरम्मत के लिए उत्तरदायी होता है। कौन सा? तो प्रोटीन का गुट जो है मुख्य रूप से जो घटक होता है। नेक्स्ट है कि उन सभी कारकों का अध्ययन क्या कहलाता है जो एक विशेष रोग के प्रकटन के लिए उत्तरदायी होते हैं? तो ये जो कहलाता है एपिडेमियोलॉजी कहलाता है, जो जो कि विशेष रोग को के प्रकटन के लिए उत्तरदायी होता है एपिडेमियोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति में तंत्रिका कोशिका डॉट डॉट तक लंबी हो सकती है, तो ये 100 सेमी तक लंबी हो सकती है एक व्यक्ति में तंत्रिका कोशिका। नेक्स्ट है कि किसे मास्टर ग्रंथि के नाम से जाना जाता है? तो पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट कि अर्धसूत्री विभाजन का खोज सर्वप्रथम किसने किया था? तो ये जो विभाजन किया गया था वीजमैन के द्वारा किया गया था अर्धसूत्री विभाजन। नेक्स्ट है कि एफ्ला नामक विष निम्न में से किसे बनते हैं? एफ्ला नामक विष तो ये जो बनते हैं कवक से बनते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है कि किस हार्मोन को दुग्धजनक हार्मोन कहा जाता है? जो एल टी एच हार्मोन होता है इसको दुग्धजनक हार्मोन कहा जाता है। एंड नेक्स्ट है कि स्वास्थ्य श्वसन के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो इसका राइट आंसर होगा श्वसन एक उप उपचयी क्रिया है और श्वसन का नियंत्रण मस्तिष्क के मेडुला ऑब्लांगेटा नाम के भाग से किया जाता है। तो ये दोनों जो राइट ऑप्शन होंगे ये राइट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि स्थिर या गतिज अवस्था में परिवर्तन का प्रतिरोध करने की एक वस्तु की प्रवृत्ति कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? तो जड़त्व कहा जाता है। नेक्स्ट है कि गैल्वेनोमीटर प्रयुक्त होता है। गैल्वेनोमीटर तो किसके लिए? तो विद्युत धारा का दिशा ज्ञात करने के लिए गैल्वेनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घर्षण बल कार्य करता है। घर्षण बल कार्य करता है तो किस पे? तो बल की दिशा के विपरीत कार्य करता है। नेक्स्ट है कि एक संपीड़ित स्प्रिंग में कौन सी ऊर्जा होती है? एक संपीड़ित स्प्रिंग में तो राइट आंसर हो जाएगा स्थितिज ऊर्जा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक एक गेंद को 20 मीटर प्रति सेकेंड के वेग के साथ ऊर्ध्वाधर फेंका जाता है तो 3 सेकेंड बाद उसके विस्थापन का मान डॉट डॉट होगा। तो उसका जो विस्थापन होगा कितना होगा? तो ये होगा 15 मीटर।
ठीक है, नेक्स्ट है कि इनमें से कौन सा घटक एक चालक के प्रतिरोध को प्रभावित नहीं करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दबाव को जो है ये प्रतिरोध प्रभावित नहीं करता है। नेक्स्ट है कि प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस शताब्दी में हुआ है? तो प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष जो हुआ है ये छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंपारण आंदोलन से निम्नलिखित में से कौन संबंधित नहीं था? तो नेक्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा कि जयप्रकाश नारायण जो है ये चंपारण आंदोलन से संबंधित नहीं थे। नेक्स्ट कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की असफलता के बाद मुगल बादशाह बहादुर शाह सेकेंड को कहाँ और किसने गिरफ्तार किया? तो ये जो किया गया है हुमायूं की कब्र के पास लेफ्टिनेंट हडसन ने गिरफ्तार किया था। किनको? तो मुगल शाह बहादुर शाह को। नेक्स्ट दिया हुआ है क्वेश्चन है कि सुभाष चंद्र बोस ने किस आंदोलन के बारे में कहा था कि जब भारतीयों को की उत्साह चरम पर था तब आंदोलन वापसी की घोषणा राष्ट्रीय विपत्ति से कम नहीं थी। तो ये जो कहा गया है असहयोग आंदोलन के समय कहा गया था। नेक्स्ट है कि नेहरू रिपोर्ट के अध्यक्ष और विषय के सुमेलित जोड़े का चयन कीजिए, जिसमें दिया हुआ है मोतीलाल नेहरू जो कि भारत के संवैधानिक व्यवस्था से संबंधित है, ये जो है जोड़ा सुमेलित है। नेक्स्ट है कि स्वराज आम जनता के लिए होना चाहिए, केवल खास वर्गों के लिए नहीं, यह किसका कथन है? तो यह जो कथन है सी राजगोपालचारी का कहा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगस्त 1932 के रैमजे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पंचाट के द्वारा पहली बार निम्न में से किसके लिए पृथक निर्वाचन समूह बनाया गया? ये जो पृथक निर्वाचन समूह बनाया गया था अछूतों के लिए बनाया गया था। नेक्स्ट है कि हड़प्पा स्थलों में मिले अनाजों में बाजरे के दाने निम्न में से किस स्थल से प्राप्त हुए हैं? तो ये जो प्राप्त हुए हैं गुजरात से प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट है कि ऋग्वैदिक नदियों, ऋग्वैदिक कालीन नदियों में आश्किनी नाम निम्नलिखित में से किस नदी का प्राचीनतम नाम है? आश्किनी। तो ये जो है चिनाब नदी का जो है प्राचीनतम नाम है। नेक्स्ट है भारत में राज्य विधान पालिकाओं का उच्च सदन कौन होता होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विधान पालिका परिषद जो है ये विधान पालिकाओं का उच्च सदन होता है। नेक्स्ट कि उन्नीस सौ सैंतालीस में लॉर्ड माउंटबेटन द्वारा घोषित भारत और पाकिस्तान के सीमा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सिरिल रेडक्लिफ जो है ये भारत और पाकिस्तान के सीमा आयोग के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट है कि कौन सा विषय पंचायती राज संस्थाओं की शक्तियों के अंतर्गत नहीं आता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा न्यायिक पुनः पुनर्वीक्षण जो है ये पंचायती राज संस्थानों के शक्तियों के अंतर्गत नहीं आता है। नेक्स्ट है कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को कौन परामर्श देता है? तो ये जो दिया जाता है महाधिवक्ता के द्वारा परामर्श दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो ये जो किया गया है राज्य के नीति निदेशक तत्व के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट के अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने में से संबंधित प्रावधान भारतीय संविधान के किसके किसके एक भाग के रूप में उल्लेखित है? तो ये जो उल्लेखित किया गया है राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत के द्वारा उल्लेखित किया गया है। नेक्स्ट कि किस संविधान अधिनियम द्वारा भारतीय विधान परिषद के स्थान पर द्विसदनीय व्यवस्था का गठन किया गया है? तो ये जो गठन किया गया उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम के द्वारा किया गया है। किसमें? तो भारतीय विधान परिषद के स्थान पर द्विसदनीय व्यवस्था का गठन उन्नीस सौ उन्नीस के भारत अधिनियम के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट है कि एक नया राज्य बनाने में संवैधानिक संशोधन के लिए कैसा बहुमत चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा साधारण बहुमत चाहिए। ठीक है, कोई भी राज्य में बनाने में, नया राज्य बनाने में संवैधानिक संशोधन के लिए साधारण बहुमत की जरूरत पड़ती है। नेक्स्ट है कि कौन सा अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ऊंचा शिखर है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा माउंट किलिमंजारो जो है अफ्रीका का महाद्वीप का सबसे ऊंचा शिखर है। नेक्स्ट है कि कौन बाल्कन राज्यों से में शामिल नहीं है? कौन जो है बाल्कन राज्यों में शामिल नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा इटली जो है बाल्कन राज्यों में शामिल नहीं है। नेक्स्ट है कि जब द्रवित मैग्मा ठंडा होकर ठोस हो जाता है तब इस प्रकार से बने सेल को क्या कहा जाता है? तो इसको बोला जाता है अग्नेय शैल। जो कि मैग्मा ठंडा होकर के ठोस हो जाता है उसको अग्नेय शैल बोला जाता है। नेक्स्ट है कि बृहत ज्वार आने का सही स्थिति क्या है? तो बृहत ज्वार आने का सही स्थिति होता है जब सूर्य चंद्रमा पृथ्वी एक सीध में होते हैं तब बृहत ज्वार आने का संभावना होता है। नेक्स्ट है कि प्रेयरी घास का मैदान स्थित है। तो प्रेयरी घास का मैदान कहाँ है? तो उत्तरी अमेरिका के शीतोष्ण घास के प्रदेश में है, जो है प्रेयरी घास का मैदान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिमालय पर्वत श्रृंखला की किन दो श्रेणियों के बीच सिंधु नदी अपवाहित तो होती है? तो ये जो अपवाहित होती है लाख लद्दाख और जास्कर के बीच में सिंधु नदी अपवाहित होती है। नेक्स्ट है कि पीतल किसकी मौजूदगी में निरंतर रहने में वायु से में रंगहीन हो जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन सल्फाइड के जो है मौजूदगी में जो है वायु में रंगहीन हो जाता है। नेक्स्ट है कि निम्न में से किसे पिक्रिक अम्ल भी कहा जाता है? किसको पिक्रिक अम्ल बोला जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ट्राई नाइट्रोफिनॉल टीएनपी को जो है पिक्रिक अम्ल कहा जाता है। नेक्स्ट है कि अल्कोहल से ईथर बनाने की बनाने की विधि में उत्प्रेरक के रूप में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसमें जो प्रयोग किया जाता है गर्म एलुमिना का प्रयोग किया जाता है अल्कोहल से ईथर बनाने में। नेक्स्ट के अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जिनेवा में है अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार का संघ का मुख्यालय। नेक्स्ट है कि ओपेरा हाउस किस देश के राष्ट्रीय स्मारक है? ओपेरा हाउस तो ये जो स्थित है ऑस्ट्रेलिया में।
ऑस्ट्रेलिया का जो है राष्ट्रीय स्मारक है। नेक्स्ट कि विश्व रक्तदान दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है चौदह जून को विश्व रक्तदान दिवस। नेक्स्ट है कि किस प्रकार के वन प्रदेश को विश्व का फलोद्यान कहते हैं? तो ये जो कहा जाता है भूमध्य सागरीय वन को बोला जाता है विश्व का फलोद्यान। नेक्स्ट है कि आर्क, आर्किड एवं ब्रोमिली, ब्रोमिलायड जैसे परजीवी पौधे किस प्रकार के वन में उगते हैं? तो ये जो पौधे उगते हैं वर्षा वन में उगते हैं, आर्किड और ब्रोमिलायड। नेक्स्ट है कि वन वनस्पति जो मनुष्य की सहायता के बिना अपने आप पैदा होती हैं तथा और लंबे समय तक बिना किसी मानवीय हस्तक्षेप के उगती हैं, तो इस प्रकार के वनस्पति को क्या कहा जाता है? तो इस प्रकार के वनस्पति को अक्षत वनस्पति के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है ये जो पीडीएफ है ये 96 का है, फर्स्ट क्वेश्चन, जिसमें दिया कि पाचन के दौरान पित्त की भूमिका होती है, तो कैसी होती है? तो वसा का पायसीकरण होती है पित्त की भूमिका पाचन के दौरान। नेक्स्ट है कि कौन सा जीव एक कॉलोनियल के रूप स्वरूप में होता है? कौन सा जीव कॉलोनियल के रूप में होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वाल वाक्स जो है कोनो कॉलोनियल के रूप में होता है। नेक्स्ट है कि कोशिका द्रव्य और केंद्रक के विभिन्न भागों में पदार्थों का संचलन सामान्यतः किसके द्वारा किया जाता है? तो ये जो किया जाता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के द्वारा किया जाता है। कोशिका केंद्र द्रव्य और केंद्रक के विभिन्न भागों में पदार्थों का संचलन। नेक्स्ट है कि प्रयोगशाला में प्रयोग होने वाला लिटमस पेपर किन लाइकेन से प्राप्त किया जाता है? तो ये जो प्राप्त होता है रोश रसीला से प्राप्त होता है, ठीक है, रोसेला से प्राप्त होता है। नेक्स्ट है कि जीन की कार्यात्मक इकाई क्या होती है? तो जीन की क्रियात्मक इकाई होती है सिस्ट्रॉन, ठीक है। नेक्स्ट है कि वनस्पतियों को पराबैंगनी किरणों के दुष्प्रभाव से बचाने वाला वर्णक है, तो कौन सा वर्णक होता है? तो फाइकोसाइनिन होता है। ये वनस्पतियों को पराबैंगनी किरणों के दुष्प्रभाव से बचाता है। नेक्स्ट है कि कौन सा विद्युत धारा के तापीय प्रभाव के व्यावहारिक अनुप्रयोगों पर आधारित नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रिक घड़ी जो होती है विद्युत धारा के तापीय प्रभाव के व्यावहारिक अनुप्रयोग पर आधारित नहीं होती है। नेक्स्ट है कि किसी गोलाकार दर्पण का फोकस दूरी कितनी होती है? तो राइट आंसर हो जाएगा वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। नेक्स्ट है कि संपीड़नों का निर्माण उस स्थान पर होता है जहां वायु दाब है, तो कितना है? तो उच्च होता है जहां पे वायु दाब, संपीड़नों का निर्माण उसी स्थान पे होता है। नेक्स्ट है कि किसी रॉकेट का प्रक्षेपण न्यूटन के किस नियम पर आधारित होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गति के तृतीय नियम पर आधारित होता है रॉकेट का प्रक्षेपण।
नेक्स्ट है कि यदि तरंग 2.5 सेकेंड में 20 कंपन पूरे करती है तो इसकी आवृत्ति होगी, तो इसकी आवृत्ति कितनी होगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 8 हर्ट्ज होगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि भारतीय रेल द्वारा विश्व की प्रथम हॉस्पिटल ट्रेन का उद्घाटन कहाँ किया गया और ट्रेन का क्या नाम है? तो ये किया गया, इस ट्रेन का जो नाम है वह है लाइफ लाइन एक्सप्रेस, ठीक है, लाइफ लाइन एक्सप्रेस है। नेक्स्ट दिया हुआ है कि डिस्पाइट the state पुस्तक के लेखक कौन है? डिस्पाइट the state, तो इस पुस्तक के जो लेखक है एम राजेश एम राजशेखर हैं डिस्पाइट the state के लेखक। नेक्स्ट नेक्स्ट है कि सर्व शिक्षा अभियान के तहत केंद्र और राज्यों के मध्य वित्तीय व्यवस्था को किस अनुपात में विभाजित किया गया है? तो ये जो विभाजित विभाजित हुआ है साठ के साठ संबंध और चालीस के अनुपात में जो है साठ और चालीस के अनुपात में विभाजित किया गया है। नेक्स्ट है कि बैंकिंग लोकपाल योजना की शुरुआत कब की गई? तो बैंकिंग लोकपाल योजना की शुरुआत हुई है जून उन्नीस सौ पंचानवे में। नेक्स्ट है कि किसी अर्थव्यवस्था में क्षेत्रों को सार्वजनिक और निजी में किस आधार पर वर्गीकृत वर्गीकृत किया जा सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उद्यमों का स्वामित्व के क्षेत्र में जो है इसको वर्गीकृत किया जा सकता है। नेक्स्ट है कि गैर निष्पादनीय परिसंपत्तियां से संबंधित निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा किसी वित्तीय वर्ष में ब्याज का भुगतान तीन सौ पैंसठ दिन से अधिक रोका जाए और दूसरा किसी वित्तीय वर्ष में मूलधन का भुगतान 180 दिन से अधिक रोका जाए तो गैर निष्पा निष्पादनीय परिसंपत्तियां इससे संबंधित हो जाएगा। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है कि एक वर्ष में किसी देश की घरेलू सीमा के भीतर उत्पादित समस्त अंतिम वस्तुओं तथा सेवाओं को क्या कहते हैं? तो राइट आंसर होगा सकल घरेलू उत्पाद बोला जाता है। नेक्स्ट है कि फेबियन सोशलिज्म का नेतृत्व किसने किया है? फेबियन सोशलिज्म का ये किया गया है जॉर्ज बर्नार्ड शॉ के द्वारा किया गया सो, फेबियन सोशलिज्म का नेतृत्व। नेक्स्ट दिया कि सूची फर्स्ट को सेकेंड से मिलान करना है, जिसमें दिया है लॉर्ड वेलेजली। लॉर्ड वेलेजली किससे से किस विषय से संबंधित है? तो शिशु हत्या पर प्रतिबंध से। लॉर्ड कैनिंग जो है विधवा विवाह की अनुमति से। नॉर्थ ब्रुक जो है ये संबंधित है अंतरजातीय विवाह से। और लैंसडाउन जो है लड़की विवाह का आयु बारह वर्ष निर्धारित करने से है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट दिया हुआ है कि भारत छोड़ो प्रस्ताव का निम्नलिखित में से किसने अनुशंसा की थी? तो भारत छोड़ो प्रस्ताव का जो है अनुशंसा किया गया सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट है कि वर्ष 1907 में सूरत अधिवेशन में कांग्रेस में नरम दल एवं गरम दल के बीच विभाजन का निम्नलिखित में से कौन सा कारण नहीं था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा संविधान सभा के गठन की मांग, ये जो था रीजन नहीं था। नेक्स्ट है कि विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय ने गोलकुंडा का युद्ध किस राजा के साथ लड़ा? तो ये जो लड़ा गया था कुली कुतुब शाह के के द्वारा के साथ लड़ा गया था। नेक्स्ट है कि स्वप्न वासव दत्ता के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? तो स्वप्न वासव दत्ता के जो लेखक हैं भास हैं, महाकवि भास। नेक्स्ट है कि काकतीय वंश का संस्थापक कौन था? तो काकतीय वंश का जो संस्थापक है बीटा प्रथम है। ठीक है, नेक्स्ट दिया हुआ है कि कौन सा कथन गलत है, जिसमें दिया है कि सिंधु सभ्यता का प्रमुख फसल धान था, ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय उच्च आयुक्त के पद का किस अधिनियम से सृजन हुआ है? तो इसका राइट आंसर होगा भारतीय भारत सरकार अधिनियम 1919, इसका जो है भारतीय उच्च आयुक्त के पद का अधिनियम का सृजन किया गया था। नेक्स्ट है कि पिछड़ी जाति आयोग के प्रथम सभापति कौन थे? तो इसका राइट आंसर होगा काका साहब कालेलकर जो है ये पिछड़ी जाति आयोग के प्रथम सभापति थे। नेक्स्ट है कि राज्य सरकारों का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राज्यपाल होता है। नेक्स्ट कि उन्नीस सौ सत्ताईस में महाराष्ट्र में महाड़ सत्याग्रह किसने आरंभ किया था? महाड़ सत्याग्रह तो ये जो प्रारंभ किया गया था वह डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट है कि सिंधु तंत्र में शामिल नदियों का उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा झेलम, चिनाब, रावी और सतलज। ये जो है उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम है। नेक्स्ट है कि निम्न किस स्थल से ग्यारह शवाधानों तथा आठ चूल्हों के अवशेष मिले हैं? तो ये जो मिला है सराय नाहराय से मिला है, सराय नाह नाह राय से ग्यारह सावधानों और शवाधानों और आठ चूल्हों का जो है अवशेष मिला है। नेक्स्ट है कि हड़प्पा संस्कृति के विस्तार के संदर्भ में चोलिस्तान शब्द का प्रयोग किस क्षेत्र के लिए किया गया है? तो ये जो शब्द का प्रयोग हुआ है ये हुआ है थार रेगिस्तान से लगे हुए पाकिस्तान के रेगिस्तानी क्षेत्र के लिए किया गया है चोलिस्तान का प्रयोग। नेक्स्ट है कि ग्लेशियर से पिघलने, वाष्पीकरण और हिमस्खलन के कारण बर्फ कम होने का क्या को क्या कहा जाता है? तो इसको बोला जाता है अपक्षरण। किसको? तो ग्लेशियर से पिघलने, वाष्पीकरण और हिमस्खलन के कारण बर्फ को बनने को बोला जाता है अपक्षरण। नेक्स्ट है कि किस क्षेत्र में धरातलीय और भौम जल का उपयोग सर्वाधिक होता है? तो ये होता है कृषि के क्षेत्र में। ठीक है। नेक्स्ट है कि निम्न में से भारत में स्थापित होने वाली पहली लौह उद्योग कंपनी कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टाटा लौह इस्पात कंपनी टी I S C O जो है भारत में स्थापित होने वाली पहली लौह उद्योग कंपनी थी। नेक्स्ट है कि अवसादी शैलों शैलों के लिए निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो ये शैलें जल में नहीं निर्मित हो सकती, ये जो ऑप्शन है ये असत्य है। नेक्स्ट है कि भारत का सर्वाधिक पटसन उत्पादन राज्य कौन है? पटसन उत्पादक, तो इसका राइट आंसर होगा पश्चिम बंगाल पटसन उत्पादक राज्य है।
नेक्स्ट कि एक हाइड्रोकार्बन जिसमें कार्बन के दो परमाणु द्विबंध द्वारा जुड़े होते हैं क्या कहलाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा एल्कीन कहलाता है। नेक्स्ट है कि सिगरेट लाइटर में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो सिगरेट लाइटर में ब्यूटेन गैस जो है प्रयुक्त होती है। नेक्स्ट है कि किसकी मात्रा अम्ल वर्षा में सबसे अधिक होती है? तो एच टू एस ओ फोर की मात्रा जो होती है अम्ल वर्षा में सबसे अधिक होती है। नेक्स्ट है कि आयोडीकृत लवण में रहता है, तो आयोडीकृत लवण में जो पोटेशियम आयोडाइड रहता है आयोडीकृत लवण में। नेक्स्ट है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो ये जो थी आशा पूर्णा देवी थी। ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली प्रथम जो है भारतीय महिला थी। नेक्स्ट है कि इनमें से कौन कौन सी टिप्पणी प्राकृतिक वनस्पति जात और प्राणी जात के ह्रास का प्रमुख कारण नहीं है? इसका राइट आंसर होगा पशुचारण और ईंधन लकड़ी एकत्रित करने के लिए जो है प्राकृतिक वनस्पति जात और प्राणी जात के ह्रास का मुख्य कारण नहीं है। नेक्स्ट है कि बीच बचाओ आंदोलन का संबंध किस राज्य से है? तो राइट आंसर हो जाएगा उत्तराखंड राज्य से है। नेक्स्ट है कि रक्त कैंसर की रोकथाम में उपयोग किए जाने वाले रेडियो समस्थानिक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फास्फोरस थर्टी टू जो है रक्त कैंसर की रोकथाम करने में जो की जाने वाली रेडियो समस्थानिक है फास्फोरस थर्टी टू। नेक्स्ट है कि ऑक्सीजन संचरण का मानव शरीर में सही क्रम है तो क्या होता है? तो इसका राइट आंसर होगा फेफड़ा, रक्त और ऊतक, ये जो होता है सही क्रम है।